मेरे प्यार बेंड भाय ये मनित्रो के स्वाबागा जामात कने वोले मोनिसी प्कृरिम के बार मैने स्कृरिम के काये अफाई देका नोकसान इस बुमा पुरी यांग गये जाने वालो चले दोस्ते बिड़ी स्टर्ट करते हैं आप इस क्रीम को लगा सकते हो या फिर आपके खुजली हो रही हो या फिर आपके जांगों के बीश में खुजली या पुराने से पुराने दाद हो रही हो तो आप इसको लगा सकते हो और दोस्तो अगर आपके चहरे पर केल मौशे हो रहे हो तो आप इस क्रीम को आँखों से बचा कर लगा सकते हो और दोस्तो अगर घुमोरी हो रही हो तो दोस्तो आप इस क्रीम को आसानी से उस जगे पर लगा सकते हो दोस्तो आपने देखा होगा कि आपके शरीर पर कभी कभी आपके शरीर पर यानि की छोटे छोटे लाल चकते हो जाते है तो दोस्तों आप इस क्रीम को आसानी से उस जंगे पर भी लगा सकते हो या फिर आपके सरीर पर फोड़ा फुनसी निकल गई हो तो आप इसको भी उस जंगे पर लगा सकते हो और एक्जिमा में भी आप इसको लगा सकते हो या फिर शाजन की दिक्कत में भी आप इसको लगा सकते हो तो दोस्तो अब मैं आपको इसके साइड इफैक्ट यानि की नुकसान के बारे में आपको बता देता हूँ दोस्तो काफी लोग यह क्रीम को रंग गोरा होने में कर रहे है जबकि हमें 90% ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि जब आप इस क्रीम को लगाना बंद करोगे और आपकी स्कीन खराब और पतली हो जाएगी तो फिर आपको नुकसान हो सकता है तो दोस्तो जब भी आपको इसका इस्तेमाल चहरे पर रंग गोरा होने के लिए करना है तो डोक्टर की सला से ही करना है और रंग साफ करने के लिए नहीं करना है दोस्तो अगर आपने इस क्रीम को इस्तेमाल कर लिया है और इसकीन पर प्रोब्लम्स हो रही है जैसे की रेडनेस, होराइसिस, लाल चकते हो गए है तो दोस्तो उस जेंगे पर ये क्रीम लगाना बंद कर दे और खबराए नहीं तुरंट अपने डोक्टर से कॉंटेक्ट करे दोस्तो उम्मीद करता हूँ अब आप समझ गए होगे